मैं शिकाश रहस्तों मेरे चैनल शिकास कीचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों आज फिर आपके लिए बिल्कुल नई रेसिपी लेकर रही हूँ तो चलिए देखते हैं उस रेसिपी का दोस्तों आज मैं आपके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसे बनाएंगे हम गेहूं के आटे की मदद से बहुत ही सॉफ्ट बहुत ही रसीले हमारे गुलाब जामुन बनकर तयार होंगे तो चलिए दोस्तों देखते हैं इस गुलाब जामुन को बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरुवत है बहुत ही जटपट बनकर तयार होने वाली ये रेसिपी है आप इसे जरूर ट्राइ करें 400 ग्राम यहां पर मैंने खोवा लिया है और खोवे को सबसे पहले हमें कद्दू कस करना है ग्रेटर की मदद से आप इसे बढ़ी अच्छा ग्रेट कर लें और साथ ही मैंने यहां लिया है 100 ग्राम गेहूं का आटा मैदा डालने से कई बार हमारे जो गुलाब जामुन होते हैं वो अंदर से हार्ड हो जाते हैं और चाशनी भी अंदर तक नहीं जा पाती है परंतु गेहूं का आटा लेने से हमारी जो गुलाब जामुन है वो अंदर तक नरम बनते हैं और चाशनी भी अंदर तक के बहुत अच्छी तरह से चली जाती है तो यहाँ पर मैंने 300 ग्राम के करीब शक्कर ली है जितनी शक्कर ली है कटोरी भर कर उतना ही आपको पानी लेना है और बस इसे हमें गैस पर उबलने रखना है गुलाब जामुन की चाशनी बहुत जादा गाड़ी नहीं बनाई जाती जैसे ही चाशनी में उबाला है हलका सा चिपचिपा पन आए और आप गैस की फ्लेम को फिर बंद करेंगे एक तार से भी नीचे की चाशनी बनाई जाती आप कह सकते हैं एक तार की चाशनी आपको बनाना है जादा गाड़ी चाशनी होने से चाशनी गुलाब जामुन के अंदर तक नहीं जा पाती है थोड़े से चाशनी में रंगत देने के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हूँ साथ से आठ केशर के धागे इससे रंग भी बहुत अच्छा आएगा फूट कलर को हम एवाइट करेंगे मावा लिया है दोस्तों कई जखा मावा कई लोग इसे खोवा बोलते हैं तो इसे सबसे पहले आपको इस तरह से ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेना है तो इससे क्या होता है जो खोवा है वो अंदर तक के बिलकुल नरम हो जाता है और बहुत ही सॉफ्ट गुलाब जामुन बनते हैं जितना अच्छा हम इसे मैश करेंगे जितना बढ़िया ग्रेट करेंगे उतना ही जादा ये सॉफ्ट होंगे हलके होंगे और हलके होने से ही गुलाब जामुन बहुत नरम बनते हैं तो ये देखे, जो मावा है, बढ़ी अच्छा कदू कस कर लिया है, और अब इसमें हमें मिलाना है गेहूं का आटा, गेहूं के आटे को आपको एक साथ नहीं डालना है, धीरे धीरे रोक रोक कर डाले, बढ़ी अच्छा खोवे में मिक्स करते जाएं आटे को, और धीरे धी तरह से मसलना है इस तरह से इसमें लोच लगाना है जितना बढ़िया हम गुलाब जामून के डो को मलते हैं दोस्तों मसलते हैं उतने ही अच्छे गुलाब जामून बनते हैं तो कम से कम इसे मसलने में हमें दोस्तों पास से साथ मिनट का पूरा टाइम लग जाता है तो धीरे बढ़ीहा गुलाब जामुन बनते हैं बस यहीं पर थोड़ी सी महनत है तो आप एक बार मेरे कहने से गेहू के आटे की मदद से आप गुलाब जामुन जरूर बनाएं बहुत ही बढ़ीहा बनते हैं तो अब गुलाब जामुन का ये जो डो है बढ़ी अच्छा सॉफ्ट हो चुका है आप देख सकते हैं बढ़ी अच्छा इसमें फूला पन आ गया है मैंने इतना अच्छा बढ़ी आई से मसला है दोस्तों बढ़ी अच्छा फूलापन आगया है एक दो बार और भी से मसल लेती हूँ ताकि और भी मुझे इसमें हलका पन दिखाई दे तो गुलाब जामुन तो दोस्तों सभी के पसंद के होते हैं चाहे बच्चे हो चाहे बड़े हो चाहे बुढ़े हो सबका फैवरेट स्विट डिशोती गुलाब जामुन और घरकर पर जो बनाते हैं दोस्तों उसकी तो बात ही अलग है तो ये डो जो है वह बड़िया अच्छा बन चुका है अब हमें इसकी छोटी छोटी लोई बनाना है बहुत से घरों में बहुत छोटे छोटे गुलाब जामुन खाते हैं और कई घरों में थोड़े बड़े साइज के बनाया जाते हैं तो आप अपने पसंद के अनुसार लोई का साइज रख सकते हैं, इस भी चाशनी रेख सकते हैं, चाशनी बड़ी अच्छी उबल चुकी है, तीन से चार मिनट ही आपको इसे उबालना ये देखे, हलका सा चिपचिपा पनाया, बस, अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे, और चाशनी को एक साइज रख देते हैं, बहुत उबलती हुई चाशनी में हमें गुलाब जामुन नहीं डालना है दोस्तों, तो चाशनी का काम पहले कर लें, और अब हम इसकी लोईयां तयार करेंगे, तो चाकु की मदद से आप अपने घर के अनुसार छोटे या बड़े गुलाब जामुन की लोई काट सकत हैं, तो मैं यहाँ पर मीडियम साइस के ही बना रही हूँ, बहुत छोटे भी नहीं और बहुत बड़े बड़े गुलाब जामुन भी नहीं बना रही हूँ, तो बड़िया एक एक लोई को उठाते जाएं, खुब अच्छी तरह से हाथों से इस तरह से गोल करें, और यदि चाशनी थंडी हो जाती ही, दोस्तों बनाते बनाते तो आप उस चाशनी को हलका गरम कर लें, ये ना सोचें कि एकदम थंडी चाशनी में आपको गुलाब जामुन को डालना है, दोस्तों, तो मेरे हाँ थोड़ा टाइम हो गया था इसलिए मैं चाशनी को हलका सा फिर से गरम कर लिया है और बस अब गुलाब जामून को हम तलने रखेंगे जैसे ही गुलाब जामून को तलने दोस्तों तुरंथी तलने के बाद आपको इसे चाशनी में डालना है तो आप चाहें तो तलने के लिए घी भी ले सकते हैं या कोई भी refined oil भी ले सकते हैं तो यहाँ पर मैंने refined oil डाला है फ्राइ करने के लिए और छोटा सा टुकड़ा डाल कर देखा है गुलाब जामून का बिल्कु छोटी सी गोली कि food तो नहीं रही है दोस्तों कई बार खोय में भी कई परिशानी होती है या अच्छा नहीं होता है तो कई बार गुलाब जामून तूटने सा लगता है तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ball जो है वह तूट नहीं रही है तो अब हम इस refined oil में एक एक करके सभी गुलाब जामून डालेंगे तलते समय गैस की flame का ध्यान रखें slow flame पर ही आपको इसे fry करना है कभी भी तेज आच ना करें क्या होता दोस्तों गुलाब जामून यदि हम बहुत high flame पर तलते या medium flame पर भी तो गुलाब जामून तलतों जाते हैं उपर उपर से परन्तु अंदर से उनमें कच्चा पन रहता है इसलिए slow flame पर ही इसे fry करें आप देख रहे हैं मैं इस तरह से तेल हलका हलका सा चमच की साहता से उच्छालती जा रही हूँ ताकि अच्छी तरह से ये fry हो जाए तो जो गुलाब जामून अभी सुनहरे नहीं हुएं उन्हें मैं अच्छा सुनहरा कर लेती हूँ और इसी तरह से सारे गुलाब जामून को आपको fry करना है ये देखे बस इस तरह सा जो कलर दिख रहा है आपको ऐसा कलर हमारा आना चाहिए तो बस तलते जाना है और गुलाब जामून को आपको इसी तरह से हलका गोल्डन करते जाएं और गरम गरम निकालके तुरंथ ही चाशनी में डाले और चाशनी माल लीजे दोस्तों अगर ठंडी हो जाती है तो हलका सा गरम करना बिलकुल ना भूले जितना अच्छा गुनगुनी चाशनी में आप इसे डालते हैं या हलकी गरम चाशनी में डालते हैं उतनी तेजी से ही गुलाब जामून चाशनी को सोक लेते हैं बीज बीच में इसे हिला दें ताकि एक तरफ से चिपकने ना पाएं दोस्तों गुलाब जामून तलते समय ह हमें यहीं पर खड़े रहना पड़ता हम सांत में कोई दूसरा काम नहीं कर सकते। आप देख रहे हैं मैं भी इसे हिलाती जा रही ही हूँ। तो एक सांत मैंने कम्धियों आठ से दस गुलाब जामून डाल दिये हैं और बस एक एक करके सभी गुलाब जामून को अब आपको चाशनी में डालना है तो चाशनी हलकी गरम है थोड़ा सा इसे अच्छी तरह से हिला लें और बाकी के गुलाब जामून भी हमें इसी तरह से तलते जाना है और इसमें डालते जाना है अब आप देख सकते हैं बहुत तो चाषनी वाला बरतन भी थोड़ा सा चोड़ा लें, तो जादा अच्छा रहेगा दोस्तों, ताकि सभी गुलाब जामुन गरम गुलाब जामुन ही हमारे चाषनी में अच्छी तरह से डिप हो जाएं, सभी को प्रॉपर जगह मिल सके, और यदी और भी जादा गुलाब है दोस्तों तो नीचे गुलाब जामुन जो की थोड़े पहले डले हैं उन्हें आप थोड़ा ऊपर निकाल लें और नय तले हुए गुलाब जामुन को आप चाशनी में नीचे नीचे डालें ताकि अच्छी तरह से चाशनी को वो सोक सके तो आप इसे थोड़ी देर के हैं तो बस बढ़िया हमारे गुलाब जामुन बनकर बिल्कुल तैयार हैं तो अब आपको मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ कि कितने नरम नरम से हमारे गुलाब जामुन बने हैं ये देखे दोस्तों बहुत ही अच्छे गुलाब जामुन बने हैं आप इसे जरूर ट्रा कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा